हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम प्रॉफिट लॉस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने साढ़े चार सौ रुपये में एक बेडशीट खरीद कर उसे विक्रय मूल्य के दस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया, तो बेडशीट का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। देखिए, लाभ जो होता है वो हमेशा क्रय मूल्य पे होता है, लेकिन अब कितना किस पे दिया हुआ है, विक्रय मूल्य पे, यानी सेलिंग प्राइस पे। तो टेन परसेंट का जो फ्रैक्शन रहेगा वो कितना रहेगा, टेन बाई हंड्रेड, यानी एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक बटा दस। तो नीचे वाली टर्म क्या है, उसने बोला है विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस। तो नीचे वाली जो दस है वो क्या हो गया, सेलिंग प्राइस, और ऊपर जो एक है वो क्या हो गया, प्रॉफिट, यानी दस रुपये पर एक रुपये का प्रॉफिट। तो कॉस्ट प्राइस क्या रहेगा, कॉस्ट प्राइस होता है यानी क्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस माइनस प्रॉफिट, यानी दस माइनस एक कितना आ गया, नौ यूनिट। तो नौ यूनिट की एक्चुअल में वैल्यू कितनी दी हुई है, खरीद मूल्य एक्चुअल में क्या है, कॉस्ट प्राइस होता है खरीद मूल्य, तो खरीद मूल्य तो साढ़े चार सौ रुपये है, तो नौ यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, साढ़े चार सौ रुपये। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या रहेगी, साढ़े चार सौ के डिवाइड में नौ, यानी पचास रुपये। एक यूनिट की वैल्यू है पचास रुपये। हमें निकालना क्या है, तो बेडशीट का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। अब देखिए विक्रय मूल्य जो ज्ञात करेंगे वो कितना है, वो एक्चुअल में हमने कितना माना हुआ है, दस यूनिट, ठीक है ना। एक यूनिट की वैल्यू पचास रुपये है, तो दस यूनिट की वैल्यू कितनी रहेगी, दस गुना पचास यानी पाँच सौ रुपये। तो सेलिंग प्राइस या विक्रय मूल्य क्या है बेडशीट का, वो है पाँच सौ रुपये। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। दूसरा क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु को दो सौ प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात ज्ञात करें। देखिए दो सौ प्रतिशत का फ्रैक्शन क्या है, टू हंड्रेड परसेंट का फ्रैक्शन क्या है, टू हंड्रेड यानी दो सौ बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो बटा एक, ठीक है। और ये क्या था, टू हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट था यानी लाभ था। तो लाभ जो होता है वो कॉस्ट प्राइस पे होता है यानी क्रय मूल्य, ठीक है, और ऊपर क्या है, प्रॉफिट यानी लाभ, राइट। तो सेलिंग प्राइस क्या रहेगा, सेलिंग प्राइस, प्राइस होता है जिस पे हमें चीज़ें बेची है यानी विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य क्या रहेगा, विक्रय मूल्य होता है लाभ और कॉस्ट प्राइस का जोड़, ठीक है ना। तो एक और दो कितने होते हैं, तीन, राइट, तीन यूनिट आ गया। अब हमसे पूछा है क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात ज्ञात करें, तो हमें क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात ज्ञात करना है। अब देखिए क्रय मूल्य का अनुपात कितना, क्रय मूल्य कितना है, एक यूनिट, और विक्रय मूल्य कितना आया है, तीन यूनिट। तो ये आ गया हमारा रेशियो एक रेशियो तीन। तो ऑप्शन जो सी है वो सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गलत बाट का उपयोग करके एक दुकानदार खरीदते समय 10% का लाभ कमाता है तथा बेचते समय भी 10% का लाभ कमाता है, तो उसके प्रतिशत लाभ में कितनी वृद्धि हुई? देखिए खरीदते समय कितने का लाभ कमाया, 10% का, ठीक है, और बेचते समय भी 10% का लाभ कमाया, तो ये क्या है, दो लगातार प्रॉफिट होंगे। तो इन दोनों प्रॉफिट के इक्विवेलेंट अगर हमें तीसरा प्रॉफिट निकालना हो जो इनके इक्विवेलेंट हो, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है A plus B plus A B by hundred, right. इसको ए मान लीजिए, इसको बी, ठीक है, तो ten plus ten plus ten into ten by hundred, तो दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, तो दस और दस बीस और एक इक्कीस, तो twenty percent, twenty one percent क्या आ गया हमारा लाभ आ गया, इक्कीस प्रतिशत हमारा क्या आ गया लाभ, ठीक है ना। तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई वस्तु 25% के लाभ पर बेची जाती है, यदि बिक्री मूल्य यानी सेलिंग प्राइस दोगुना कर दिया जाए तो लाभ कितना होगा। देखिए 25% का फ्रैक्शन निकालिए, 25% का फ्रैक्शन क्या होता है, पच्चीस बटे सौ यानी एक बटा चार, ठीक है। अब 25% क्या है, लाभ है, तो नीचे क्या रहेगा कॉस्ट प्राइस और ऊपर क्या रहेगा प्रॉफिट, ठीक है। तो यहाँ से सेलिंग प्राइस कितना आया, सेलिंग प्राइस आ गया चार और एक पाँच यूनिट। ये था old selling price. New selling price देखिए कितना है, न्यू सेलिंग प्राइस क्या बोला है, यदि बिक्री मूल्य दोगुना कर दिया जाए, बिक्री मूल्य पाँच यूनिट से अब डबल कर दो यानी टेन यूनिट, टेन यूनिट कर दिया तो पूछा है लाभ कितना होगा। लाभ क्या होता है, प्रॉफिट जो होता है यानी लाभ, वो होता है selling price minus cost price, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस कितना है, टेन यूनिट, ठीक है, और कॉस्ट प्राइस कितना है, फोर यूनिट, ठीक है। तो दोनों का डिफरेंस आ गया सिक्स यूनिट, तो सिक्स यूनिट का हमें क्या हुआ, प्रॉफिट। अब हमें प्रॉफिट जो है वो परसेंटेज में निकालना है। इसका फॉर्मूला होता है प्रॉफिट के डिवाइड में क्या रहेगा, कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस कितना है, चार यूनिट गुना सौ, दो से कैंसिल कर दीजिए तीन, फिर दो से पचास, तो पचास दिए डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ प्रतिशत का क्या हुआ, उसे लाभ हुआ। तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु का अंकित मूल्य उसके लागत मूल्य से 10% अधिक है, अंकित मूल्य पर 10% की छूट दी जाती है तो विक्रेता का प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करें। देखिए अंकित मूल्य किसके बराबर है, लागत मूल्य से 10% अधिक है, तो मैंने लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस मैंने मान लिया 100 यूनिट है, इसको कॉस्ट प्राइस भी बोल सकते हो, ठीक है ना। ये मैंने क्या माना, 100 यूनिट। अब देखिए 100 यूनिट अगर कॉस्ट प्राइस है तो इसके ऊपर 10% का क्या है, प्रॉफिट, ठीक है ना, क्योंकि अंकित मूल्य क्या है, लागत मूल्य से 10% अधिक है, अधिक मतलब एक तरह से लाभ, ठीक है। तो 10% सौ का कितना होता है, 10, यानी दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ पे आएगा 110 यूनिट। तो 110 यूनिट क्या हुआ, अंकित मूल्य। अंकित मूल्य हम बोलते हैं मार्क प्राइस को, एमपी को, राइट। अब ये तो दिया हुआ है, राइट, फर्स्ट लाइन का मतलब यही था। अंकित मूल्य पर 10% की छूट दी जाती है। अब 110 रुपये पर 10% का क्या है, डिस्काउंट है, ठीक है। 110, 10% का मतलब होता है 1/10, ठीक है। तो 110 का 1/10 कितना होगा, 11 यूनिट, 11 यूनिट। तो डिस्काउंट कितना है, 110 के ऊपर 11 का डिस्काउंट, यानी सेलिंग प्राइस कितना आ गया, 99 यूनिट, ठीक है। कॉस्ट प्राइस कितना था, 100 यूनिट, सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य 99 यूनिट। अब पूछा है लाभ होगा या हानि होगी, तो 100 की चीज़ आपने 99 यूनिट में बेच दी तो एक यूनिट का आपको क्या हुआ, लॉस हुआ। अब इस लॉस को हमें क्या करना है, परसेंटेज में निकालना है। तो परसेंटेज में कैसे निकालोगे, तो वो इक्वल रहेगा लॉस के डिवाइड में कॉस्ट प्राइस गुना 100, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यानी 1% क्या आ गया हमारा हानि। तो लॉस ऑफ 1%, तो ऑप्शन जो डी है लॉस ऑफ 1% वो हमारा सही आंसर है।